हाय नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त संजय कुमार, आप सभी का Sanjay Chem Tutorials में स्वागत करता हूँ। आज हम लोग देखने वाले हैं पॉलीमर्स को, One Shot में देखने वाले हैं पॉलीमर्स को। जो भी चैप्टर है पॉलीमर्स, तो उसको हम लोग क्या देखने वाले हैं, एक घंटे के अंदर पूरे लेक्चर को ख़त्म करने वाले हैं। उसमें जो भी सारी चीज़ें उसका रिवीजन करने वाले हैं, ताकि उससे जितना भी एक नंबर और तीन नंबर का क्वेश्चन आ पाए वो सारे क्वेश्चंस को हम लोग आसान तरीके से बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देर ना करते हुए सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। सारे बच्चों को good morning, good evening, good afternoon, सारी चीज़ें चलो फटाफट से फटाफट सारे बच्चे रिवीजन कर सकते हैं आराम से, क्योंकि आज के नाइट में ही इसका क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। किसका, आपका पॉलीमर सेक्शन के जितने भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको दे दिया जाएगा। इसलिए देर ना करते हुए सेशन को हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलो जल्दी से जल्दी आ जाए सारे बच्चे, है ना। तो देखिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि पॉलीमर्स होता क्या है। तो पॉलीमर्स जो है ये आपका चैप्टर नंबर कितना है, चैप्टर नंबर आपका 15 है। तो पॉलीमर्स में हम लोग देख रहे हैं कि इसमें क्या-क्या चीजें हैं, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, आवाज सही है कि नहीं।
आपका 15 है तो पॉलीमर्स में हम लोग देख रहे हैं।
चलिए ध्यान दीजिए, इसमें से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। कैसे, एक क्वेश्चन पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव वाले, और एक क्वेश्चन जो रहेगा वो रहेगा एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स वाला शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। मतलब थ्री मार्क्स में शॉर्ट नहीं होता है, लेकिन क्या कह सकते हैं उसमें आठ दस लाइन लिखने वाला क्वेश्चन रहता है, तो वैसे टाइप्स के क्वेश्चन आपके पूछने की संभावना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले समझते हैं पॉलीमर्स होता क्या है, पॉलीमर्स किसे कहेंगे, उसी के साथ साथ आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे, आराम से चलेंगे कुल माइंडेड से। ठीक है, जिसको इस लेक्चर को एकदम बहुत ही लंबा देखना है, तीन चार पांच लेक्चर में देखना है, तो वहां पे क्या कर सकते हैं कि चैनल पे जाए, आपको सारे वे में मिलेगा, आपको लंबा लेक्चर में मिलेगा और ज्यादा लंबा में मिलेगा, सारे तरीके से पॉलीमर्स का चैप्टर हमने एक्सप्लेन करके रखा है। ठीक है, तो चलें सबसे पहले देखिए पॉलीमर्स में यहाँ पे देखें, पॉली का मतलब होता है मैनी, पॉली का मतलब होता है अनेक, और मर्स का मतलब होता है पार्ट या यूनिट। क्या कहता है कि पॉलीमर्स का ही मतलब है कि बहुत सारे पार्ट्स या यूनिट को जब हम लोग आपस में एक दूसरे के कम के साथ कंबाइन करते हैं तब आपका क्या बनता है, पॉलीमर्स बनता है। मतलब सिंपल पॉली का मतलब क्या, क्या हो जा रहा है, बहुत सारा, मैनी, और मर का मतलब क्या हो जा रहा है, पार्ट्स या यूनिट हो जा रहा है। ठीक है, तो क्या कहते हैं पॉलीमर क्या होता है कि the reaction in which या नंबर ऑफ स्मॉल मॉलिक्यूल्स, क्या कहते हैं कि बहुत सारे छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स को क्या कर रहे हैं, कंबाइन टुगेदर, एक दूसरे के साथ जोड़ने का प्रयास करते हैं। बहुत सारा, मतलब एक दो चार नहीं, बहुत सारा मॉलिक्यूल्स को, छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ने का प्रयास करते हैं, and forming a large molecules, और वो क्या करता है, बहुत ही बड़ा मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करता है, is called polymerisation reaction. उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन के नाम से जानेंगे। ठीक है, सिंपल फंडा आप इतने याद रखें। मान लिया जाए कि कोई मॉलिक्यूल्स हमने ऐसे करके ले रखा है, क्या क्या ले रखा है, कोई मॉलिक्यूल ये है, इसको पॉलीमर कराएंगे तो ये हो जाएगा, लेकिन आपका जितना गुना यहाँ पे लीजिएगा ये उतना गुना ये क्या हो जाएगा, पॉलीमर हो जाएगा। तो आप ये भी याद रखिएगा कि लेफ्ट साइड में जो ले रहे हैं बच्चों हम लोग वो, वो क्या ले रहे हैं, मोनोमर्स लेते हैं। क्या लेते हैं, लेफ्ट साइड में जो लेते हैं पॉलीमराइजेशन रिएक्शन में उसको हम लोग मोनोमर्स के नाम से जानते हैं। जैसे आपने क्या याद रखा है, सर वीडियो सही नहीं आ रहा है, हल्का सा वीडियो क्वालिटी सही करें आपका हंड्रेड परसेंट सही आएगा। ठीक है, आप थोड़ा सा क्वालिटी को सही कर दें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जो लेफ्ट साइड में रिएक्टेंट साइड में जो लिखते हो उसको पॉलीमराइजेशन रिएक्शन में मोनोमर कहते हैं, और राइट साइड में जो लिखते हैं बच्चों उसको हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीमर के नाम से जानते हैं। अगर आपसे पूछा जाए मोनोमर्स क्या होता है तो आप आराम से क्या बता सकते हैं कि मोनोमर्स किसे कहते हैं। तो मोनोमर्स का मतलब होता है कि वैसा वैसा मॉलिक्यूल्स जो आपस में क्या करता है, भाग लेता है पॉलीमराइजेशन रिएक्शन में, और उसके दौरान क्या करता है, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन के दौरान वो क्या करता है, प्रोडक्ट का, पॉलीमर का फॉर्मेशन करता है। उसी प्रकार के रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को हम लोग क्या कहते हैं, मोनोमर्स कहते हैं। तो सिंपल सा कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि the the small molecules taking part in polymerization reaction are called monomers. जो रिएक्शन में भाग लेता है छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स उसको क्या कहते हैं, मोनोमर्स कहते हैं। And the and the large molecule, और क्या होता है, and the large molecules formed are called polymer. और जो बड़ा सा मॉलिक्यूल बन जा रहा है उसको हम लोग क्या कहेंगे, पॉलीमर्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे कौन सा मोनोमर्स है, क्या पॉलीमर बन रहा है। जैसे देखिए ये आपका हो गया इथिन मॉलिक्यूल, क्या हो गया, इथिन मॉलिक्यूल हो गया। इथिन को अगर हम एन गुना करके लेके चल रहे हैं तो ये क्या हो रहा है कि सिंपल सा इतनी बातें याद रखना है कि अगर कोई ऐसे करके C H two double bond C H two है तो आपको क्या करना है कि इसको जैसे आप पॉलीमराइज कीजिए तो इसका क्या होगा, डबल बॉन्ड टूट के क्या कर देना है, सिंगल बॉन्ड, और एक बॉन्ड इधर खाली, एक बॉन्ड इधर खाली, और ऐसे करके हॉल कर देना, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐसे छोटे मॉलिक्यूल्स का, ऐसे ऐसे छोटे मॉलिक्यूल्स का आपस में जोड़ने के बाद आपका बन रहा है। तो यही क्या हो रहा है कि जितना गुना यहाँ एन लीजिएगा, यहाँ जितना गुना लीजिएगा उतना गुना तो डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड में आ जा रहा है। और ये क्या बन रहा है, इथिन से क्या बन जाएगा, पॉलीथीन। इथिन के बाद क्या लगा देना है, पॉलीथीन। इथिन से P O L Y T H E N E polythene का फॉर्मेशन हो गया। तो सिंपल सा याद रखना है कि आपका पॉलीथीन का जो मोनोमर्स है वो क्या कहोगे, इथिन है, और इथिन के पॉलीमराइजेशन कराने से क्या बन रहा है, पॉलीथीन आपका बन रहा है। ये देखिए यहाँ पे क्या है कि पॉली विनाइल क्लोराइड ले लिए। विनाइल क्लोराइड क्या होगा, carbon carbon double bond C H two double bond C H, उसके नीचे सी एल आ गया, और तब ये क्या होता है, विनाइल क्लोराइड के नाम से जितना गुना ये विनाइल क्लोराइड लेंगे पॉलीमराइजेशन के बाद ये क्या होगा, उतना गुना बन जाएगा, तो हॉल क्या हो जाएगा, एन हो गया, तो डबल बॉन्ड टूट के सिंगल बॉन्ड दोनों तरफ ओपनली हो गया ऐसे करके, और ये क्या हो गया, सी एल लटका लटका ही रह गया, एन गुना हो गया, तो ये क्या हो गया, विनाइल क्लोराइड से क्या बन गया, पॉली लग गया, तो क्या हो गया, पॉली विनाइल क्लोराइड आपका बन गया। ये क्या है, पॉलीविनाइल क्लोराइड। जितना भी मॉलिक्यूल्स है उसमें अगर पॉली लगा हुआ है तो वो होमोपॉलीमर होता है। जितना भी है वो उसको क्या कहेंगे, होमोपॉलीमर कहेंगे, जिसमें एक ही टाइप के मोनोमर्स लग के सारा मॉलिक्यूल आपका बना हुआ रहता है। ठीक है, तो चलिए आगे की ओर ध्यान दें। नेक्स्ट वन आपका क्या होगा, स्टायरीन है। स्टायरीन क्या, क्या होता है, तो देखिए यहाँ पे देखिए सी एच टू हो गया, डबल बॉन्ड सी एच, और उसके नीचे अगर बेंजीन रिंग लटका हुआ रहता है तो उसी को क्या कहते हैं, स्टायरीन के नाम से जानते हैं। तो ये स्टायरीन है, स्टायरीन में भी डबल बॉन्ड को हमको क्या करना है, तोड़ देना है। तो देखिए यहाँ स्टायरीन में डबल बॉन्ड टूट गया, तो ये डबल बॉन्ड यहाँ पे क्या हो गया, सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे इधर इधर और इधर बॉन्ड, और ये हॉल ऐसे करके इसलिए रखते हैं ब्रैकेट में ताकि इसका यूनिट, जितना यूनिट आप रिपीट करना चाहें वो यूनिट को आप बहुत आसान तरीके से रिपीट कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया, होमोपॉलीमर से बन रहा है, और ये क्या हो गया, स्टायरीन से क्या बन गया, पॉलीस्टीरीन बन गया। तो आपसे यहाँ पे ऑब्जेक्टिव जो आता है बच्चों, तो कहता है कि पॉलीस्टीरीन का मोनोमर्स क्या है, तो क्या बोलेंगे, स्टायरीन आपका क्या है, मोनोमर्स होता है। क्या, पॉलीस्टीरीन का मोनोमर्स। ये वाला सबसे ज्यादा वायरल क्वेश्चन रहता है। C F two double bond C F two, इसका नाम है टेट्राफ्लूरोइथेन। क्या है, टेट्राफ्लूरोइथेन होता है। इसको अगर पॉलीमराइज कराते हैं, पॉलीमराइज कराते हैं तो क्या बन जाता है, टेट्राफ्लूरोइथेन में क्या लग जाएगा, पॉली लग जाएगा। तो देखो डबल बॉन्ड सिर्फ टूटेगा, ये डबल बॉन्ड जो है ये सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, इधर एक नया बॉन्ड खाली, एक इधर बॉन्ड खाली, तो ये क्या हो गया, पॉली टेट्राफ्लूरोइथेन आपका हो गया। तो ये आपके पॉलीमर्स हो जाते हैं। तो हमने समझ लिया कि पॉलीमर्स किसे कहते हैं, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन किसे कहते हैं, ये सारी चीजों को हमने आसान तरीके से समझने का प्रयास किया। ठीक है, तो चलो आगे की ओर प्रस्थान करते हैं। अगर ये बातें समझ में आ रहा है तो धीरे धीरे सेशन को आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। आगे की आगे की चीजें क्या है यहाँ पे ध्यान देंगे बच्चों कि क्लासिफिकेशन की पॉलीमराइजेशन का क्लासिफिकेशन किस वे में करते हैं। अगर पॉलीमराइज है तो पॉलीमराइजेशन का क्लासिफिकेशन किस अंदाज में करेंगे, तो क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर, तो पॉलीमर का क्लासिफिकेशन अगर हम लोग देख रहे हैं तो आसान तरीके से देख सकते हैं बच्चों ये कितने प्रकार के आपके हो सकते हैं। तो देखो इसको सजाने के लिए इसके तरीके बहुत सारे तरीके हैं इसको बताने के लिए, तो आप आराम से बता सकते हैं ये कौन-कौन से टाइप के हो जाएँगे। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं बच्चों कि सबसे पहले on the basis of source के आधार पे ये कितने प्रकार के आपकी जो आपके जो सोर्सेस हैं वो उस सोर्सेस में कितने तरीके से पाया जाएगा उसके आधार पे। तो हम लोग जानते हैं कि सोर्स के अनुसार मतलब स्रोतों के अनुसार कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो सबसे पहला सोर्स जो होता है वो नेचुरल सोर्सेस होता है। क्या होता है, नेचुरल सोर्सेस। मतलब आप क्या कर सकते हैं कि आराम से बता सकते हैं कि नेचुरल सोर्सेस में से यहाँ पे क्या बता सकते हैं कि इसमें कौन कौन से पाया जाएगा। तो सबसे पहले नेचुरल होता है। नेचुरल का मतलब वैसे पॉलीमर्स जो कहाँ से प्राप्त कर रहे हैं, वैसे polymers which are obtained from nature या नेचुरल सोर्सेज जिसको हम लोग प्लांट्स एनिमल से प्राप्त करते हैं, उस प्रकार के सोर्सेज को, उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग क्या कहते हैं, नेचुरल पॉलीमर्स के नाम से जानेंगे। उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग क्या कहेंगे, नेचुरल पॉलीमर्स के नाम से जानेंगे आराम से, ठीक है। तो प्लांट और एनिमल से प्राप्त करने वाले सोर्सेज हो गया नेचुरल सोर्सेज। जैसे आपका नेचुरल सोर्सेस में जो प्राप्त कर रहे हैं वो जो पॉलीमर के रूप में होता है, तो स्टार्च जो हो गया बाबू वो क्या हो गया आपका पॉलीमर हो गया। सेलुलोज जो कहते हैं वो भी आपका क्या हो गया, पॉलीमर हो गया। लेकिन कैसा पॉलीमर है, नेचुरल पॉलीमर के रूप में ये है। कैसा पॉलीमर है बच्चों, नेचुरल पॉलीमर के रूप में ये चीजें हैं, ठीक है। अब आगे की ओर अगर देखेंगे प्रोटीन आपका हो गया, नेचुरल रबर हो गया, सब क्या है नेचुरल पॉलीमर। कि इसको केमिकल से नहीं बना रहे हैं हम लोग, कहां से प्राप्त कर रहे हैं, पेड़ पौधे जीव जंतुओं से प्राप्त कर रहे हैं। तो उस प्रकार के पॉलीमर को हम लोग क्या कर रहे हैं, नेचुरल पॉलीमर के नाम से जान रहे हैं। चलो गुड, आगे की ओर प्रस्थान करते हैं। सिंथेटिक पॉलीमर, सिंथेटिक पॉलीमर को मैन मेड पॉलीमर भी कहा जाता है। सिंथेटिक पॉलीमर को हम लोग क्या कहते हैं, मैन मेड पॉलीमर भी हम लोग कहते हैं। तो मैन मेड पॉलीमर मतलब क्या होता है, ध्यान देंगे। तो वैसे पॉलीमर्स, वैसे पॉलीमर्स which are prepared या ऑब्टेन्ड इन लैब या which are prepared in lab, वैसे पॉलीमर्स जिसको हम लोग कहाँ पे बना सकते हैं, लेबोरेटरी में बना सकते हैं, लैब में बना सकते हैं, या नॉन एज सिंथेटिक पॉलीमर। वैसे पॉलीमर जिसको हम लोग लैब में बना सकते हैं बच्चों, उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग क्या कहेंगे, उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग कहेंगे सिंथेटिक पॉलीमर्स या मैन मेड पॉलीमर्स के नाम से इसको हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। क्लियर है, चलो गुड। आगे की ओर देखते हैं कि ये इसका एग्जाम्पल क्या है। एग्जाम्पल जैसे हमने देखा था पॉलीथीन, क्या देखा था पॉलीथीन, तो ये आपका पॉलीथीन हो गया, क्या गया पॉलीथीन हो गया। पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी अब भी हमने जो चेक किया था, ये सब कैसा हो गया आपका नेचुरल पॉलीमर या मैन मेड, मैन मेड जिसको हम लोग सिंथेटिक पॉलीमर के नाम से भी जानते हैं। जैसे नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया या टेरिलीन हो गया, ये सब किसके अंतर्गत आएगा, तो आपका सारा आ जाता है किसके अंतर्गत, सिंथेटिक पॉलीमर, जिसको हम लोग आराम से लैब में बना सकते हैं। वो सारे पॉलीमर्स आपका कहां से आ गया, तो आपका आ जाता है सिंथेटिक पॉलीमर्स, ठीक है। अब next one, next one, next one क्या होता है, semi synthetic polymer. Next one क्या होता है, semi synthetic polymer. Semi synthetic polymers क्या होता है कि वैसा पॉलीमर्स जिसको हम लोग नेचर से प्राप्त करते हैं, which are obtained from naturally occurring polymer, जिसको हम लोग नेचर से तो प्राप्त कर सकते हैं लेकिन उसमें कुछ ना कुछ केमिकल मॉडिफिकेशन कर देते हैं, उसमें केमिकल रिएक्शन करके उसके उसमें कुछ ना कुछ चेंजेज कर देते हैं, और कुछ ना कुछ चेंजेज करने के बाद जो चीजें प्राप्त हो रहा है उसमें जो चीजें प्राप्त हो रही है उसी को सेमी सिंथेटिक पॉलीमर, मतलब क्या कह सकते हैं कि जैसे नेचुरल और सिंथेटिक का मिक्सअप है कौन, semi synthetic polymer. Semi synthetic polymer किसे कहेंगे कि जो आपका, आपका नेचर से प्राप्त कर रहे हैं लेकिन उसमें कोई केमिकल, उसमें थोड़ा सा केमिकल मॉडिफिकेशन कर दे रहे हैं और केमिकल मॉडिफिकेशन के बाद इसको हम लोग प्राप्त करें उसी को हम लोग क्या कहते हैं सेमी सिंथेटिक पॉलीमर। जैसे हो गया सेलुलोज एसीटेट हो गया जिसको रेयन के नाम से जाना जाता है, या सेलुलोज नाइट्रेट हो गया, तो ये सब ये क्या हो गया आपका सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स के नाम से जाना जाता है।
Next one, on the basis of structure, structure के अनुसार आपको बताना है कि ये कितने प्रकार के पॉलीमर्स होता है, ठीक है। स्ट्रक्चर के अनुसार अब बताना है कि ये कितने प्रकार के होंगे, तो स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए हम लोग डिफाइन करेंगे। तो स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए ये तीन प्रकार के होते हैं। जो पॉलीमर्स होंगे वो कितने प्रकार के होंगे, तीन प्रकार के होंगे, ठीक है। कितने प्रकार के होंगे, तीन प्रकार का आपका होने वाला है। अब ये तीन प्रकार का कौन-कौन सा होगा बच्चों, वो चीजों को हम लोग ध्यान देने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहला जो पॉलीमर्स होता है वो लीनियर पॉलीमर्स होता है। कौन सा पॉलीमर्स होता है, लीनियर पॉलीमर्स आपका हो जाता है। तो लीनियर पॉलीमर्स में अगर आप देखेंगे तो कौन से पॉलीमर्स को देखना है, तो लीनियर पॉलीमर्स में आपको क्या करना है, लीनियर पॉलीमर्स को आपको ध्यान दीजिएगा। अगर लीनियर पॉलीमर्स तो ये क्या हो जाएगा आपका बच्चों, तो लीनियर पॉलीमर में वैसे polymers having long and straight chain without any branching, वैसे पॉलीमर्स जिसमें क्या हो जाएगा कि किसी भी प्रकार का ब्रांच नहीं रहेगा। क्या होगा बच्चों, किसी भी प्रकार का ब्रांच नहीं रहेगा, सिर्फ सीधा सीधी रहेगा, किसी के साथ नो कनेक्शन लिंक्ड, किसी के साथ लिंकअप नहीं रहेगा। तो उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग क्या कहेंगे, लीनियर पॉलीमर्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जैसे इसका एग्जाम्पल हो जाता है हाई डेंसिटी पॉलीथीन जो हो गया, पॉलीथीन देखो इथीन का स्पेलिंग मिस्टेक है, पॉलीथीन जो है वो क्या है, लीनियर पॉलीमर, या पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसको आप पीवीसी के नाम से जानते हो, वो क्या हो जाता है आपका पॉलीमर्स के नाम से जाना जाता है। एमडी साहिल रज्जा कर रहे हैं, भगवान इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना then साहिल जी, ठीक है। तो ये लीनियर पॉलीमर्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इसमें याद रखना हाई डेंसिटी पॉलीथीन के रूप में जाना जाता है। सर आठ बजे का टाइम था ना, आठ बजे वो टेस्ट होता है ना, आठ बजे आपका ये चैप्टर का टेस्ट होगा बाबू, ठीक है। इसलिए अभी इसको पहले One Shot, उसके बाद आठ बजे आपका देंगे इसका टेस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देंगे थ्री मार्क्स का। तो लीनियर पॉलीमर्स कैसे होता है, तो सिंपल सा लीनियर पॉलीमर अगर छापना है तो ऐसे करके होता है, ऐसे करके, ऐसे करके, मतलब इसमें किसी भी प्रकार का पॉलीमर्स में मतलब क्या कह सकते हैं, ब्रांच नहीं रहता है, सीधा सीधा एक दूसरे से कनेक्टेड रहता है, तो वो क्या होता है आपका लीनियर पॉलीमर्स हो जाता है। जैसे अगर देखें तो ये देखो, ये सीधे सीधे एक दूसरे से कनेक्टेड है ना, तो ये क्या हो गया लीनियर पॉलीमर के रूप में, भले टेढ़ा टेढ़ा लिखा है लेकिन किसी में कोई भी ब्रांच उरांच नहीं है, इसलिए ये क्या हो गया लीनियर पॉलीमर्स हो जाता है, ठीक है। पीडीएफ सर पीडीएफ दे दिए बाबू, पीडीएफ ऑलरेडी अवेलेबल, आप चैनल पे जाए हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा इस चैप्टर का पीडीएफ। सारे चैप्टर का पीडीएफ हमने डाल रखा है, ऐसे नहीं कि पीडीएफ नहीं, सारे चैप्टर का पीडीएफ हम दे देते हैं, ठीक है। तो ब्रांच्ड चेन पॉलीमर दूसरा आ जाता है। ब्रांच का मतलब क्या हो जाता है कि वैसे polymers, the polymers in which monomers are unite together, जिसमें क्या आता है मोनोमर्स एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ रहता है ले और and form branch like structure, लेकिन उससे क्या बनता है कि जब आपस में एक दूसरे के साथ जुड़ता है तो ब्रांच स्ट्रक्चर के रूप में फॉर्मेशन कर देता है। या सिंपल सा कह सकते हैं कि the polymers having linear chain with branching, कि वो तो लीनियर चेन के रूप में है लेकिन उसमें क्या होगा कि ब्रांच भी रहेगा। लीनियर चेन के रूप में है लेकिन उसमें क्या होगा, ब्रांच के रूप में होगा, तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, ब्रांच्ड चेन पॉलीमर के नाम से जानते हैं। जैसे उसमें हाई डेंसिटी पॉलीथीन था तो यहाँ पे क्या होगा, लो डेंसिटी पॉलीथीन हो जाएगा। क्या होगा, लो डेंसिटी पॉलीथीन आपका हो जाएगा। ठीक है, तो एलडीपी कहते हैं या ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन जो हम लोग कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के रूप में मनुष्यों में पाया जाता है, जहां एनर्जी स्टोर रहता है, वो सारी चीजें आपका होता है। सर ये वाला स्ट्रेट लाइन नहीं शो कर हो रहा है, तो ये वाला स्ट्रेट लाइन नहीं होगा बाबू, इसमें ब्रांच ब्रांच लटका रहेगा। देखो यहाँ पे ब्रांच हम, हम लोग का लटका है, स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, ब्रांच ब्रांच लटका हुआ रहेगा, तब ये क्या हो गया, ब्रांच चेन पॉलीमर हो गया। अगर स्ट्रेट स्ट्रेट है तो स्ट्रेट चेन पॉलीमर होता है, और ये क्या होता है, ब्रांच चेन पॉलीमर के रूप में जाना जाता है। आसान तरीके से याद रखने का प्रयास करें, बहुत ही प्यारी क्वेश्चन यहां से आता है, क्या आता है वो रात में बताया जाएगा। ठीक है, इसमें नॉट, इसमें याद रखना है लो डेंसिटी पॉलीथीन होता है। लो डेंसिटी पॉलीथीन का मतलब उसका मेल्टिंग पॉइंट भी लो होना, उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ भी लो होना, वो लीनियर पॉलीमर से कम होता है। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आगे यहाँ पे ध्यान देने का प्रयास करेंगे। आगे यहाँ पे क्या है कि क्रॉस लिंक्ड होता है। तीसरा जो टाइप होता है क्रॉस लिंक्ड या नेटवर्क पॉलीमर्स होता है। कैसा होता है, क्रॉस लिंक होता है, एक दूसरे के साथ क्रॉस करके आपका क्या होता है कि तैयार किया जाता है, क्रॉसिंग के द्वारा एक दूसरे को जोड़ा जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि the polymers having cross linked between the long chains, एक दूसरे के साथ क्रॉस क्रॉस करके एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ रहता है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्रॉस लिंक्ड या नेटवर्क पॉलीमर। मान लिया जाए कि ऐसे करके जैसे ईंटा है ना, एक ईंट है, इसको जोड़ते कैसे, क्रॉस करके, इधर एक ईंट, इधर एक ईंट, ये दीवार बन रहा है। अगर यहीं पे जोड़े तो ऐसे ईंट जा रहा है, ऐसे क्रॉस करके एक के ऊपर कभी ऐसे ऐसे देखा है कि ईंटा के ऊपर ईंटा, ईंटा के ऊपर ईंटा, एकदम उसी गैप में नहीं, क्रॉस करके जोड़ा जाता है, दीवार जैसा बनाया जाता है, उसी तरीके से ये बनता है। तो उस प्रकार के क्रॉस पॉलीमर को कहेंगे क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर या लीनियर पॉलीमर या क्या कहेंगे, नेटवर्क। क्रॉस लिंक्ड, लीनियर को क्रॉस कर देना क्या कहलाता है, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसका एग्जांपल हो गया बेकेलाइट। बेकेलाइट को कहते हैं फिनाइल फॉर्मल्डिहाइड रेसिन या मेलामिन, मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड। ऐसे करके देखो यहाँ पे हमने एग्जाम्पल भी लिख रखा है, जैसे देखो स्ट्रक्चर भी ड्रॉ कर रखा है, ऐसे करके आपका है ये लीनियर चेन पॉलीमर था, ये लीनियर चेन पॉलीमर था, ये लीनियर चेन पॉलीमर है। अब एक दूसरे से क्रॉस कर दिए, एक दूसरे से क्रॉस कर दिए, तो ये क्या बन गया, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर आपका बन गया। इस प्रकार से आप बता सकते हैं क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है।
ठीक है। Next on the basis of intermolecular forces के अनुसार अगर हम लोग पॉलीमर को देखेंगे और पॉलीमर में देखेंगे कौन सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होता है, किसमें सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन बल होता है और कौन सी चीज़ें किस बॉन्ड के द्वारा जुड़ा हुआ रहता है, तो उस प्रकार से अगर देखेंगे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के अनुसार तब ये ये कितने प्रकार के होंगे, तो देखिए ये चार प्रकार के होंगे। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के अनुसार पॉलीमर जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। तो कौन कौन से होंगे कि द इलास्टोमर्स, सबसे पहला जो होता है वो क्या होता है, इलास्टोमर्स होता है। तो इलास्टोमर्स क्या होता है कि the polymers, the polymers having elastic property, वैसे पॉलीमर्स जिसमें प्रॉपर्टीज क्या होना चाहिए, इलास्टिक होना चाहिए, लचीला होना चाहिए। इलास्टिक का मतलब लचीला, आप खींचेंगे तो रबड़ जैसा एकदम खिंचाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, इलास्टिक पॉलीमर्स होता है। And that substances and then reverts back into original shape. क्या हो जाता है कि सिंपल फंडा कि कोई भी पॉलीमर्स है उसको अगर आप खींचे तो खिंचा जाएगा, लेकिन फिर उसको छोड़ देंगे तो सेम पोजीशन पे आ जाएगा, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को इलास्टोमर्स के नाम से जानते हैं। मतलब जितना लंबा रबड़ लिए थे इसको एकदम खींच के लंबा कर दिए, लेकिन छोड़ें तो फिर जितने बड़ा था उतने बड़ा हो जाएगा, तब इसको इलास्टोमर्स के नाम से जाना जाता है। ठीक है। The long chain of elastomers are held together by weakest van der Waals force. अगर आपसे पूछा जाए कि क्या किस बॉन्ड के द्वारा ये जुड़ा रहता है, तो आप बता सकते हैं क्या कि वंडरवाल्स फोर्स के द्वारा जुड़ा होता है। और वंडरवाल्स क्या होता है कि आपके, आपका कितना होता है, वंडरवाल्स एकदम आसान वाला फोर्स होता है जिसको <coughs> जिसको आसान तरीके से आप क्या कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल हो गया बूना एन हो गया, ब्यूटाडाइन सोडियम स्टायरिन वाला ब्यूटाडाइन स्टायरिन के नाम से जाना जाता है, और बूना एस हो जाता है, नियोप्रीन हो जाता है, ये सारे क्या हो जाते हैं आपका, आपका पॉलीमर्स हो गया, इलास्टोमर्स के रूप में जाना जाता है। अब आ गया फाइबर्स। फाइबर्स क्या होता है, इसका दूसरा टाइप कि the polymers in which the long chain are held together by a strong hydrogen bond. देखो क्या कर रहा है कि वैसे वैसे पॉलीमर्स जो आपस में एक दूसरे के साथ तो जुड़ेगा, लेकिन जुड़ेगा किससे, अ स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ जुड़ जाएगा। हाइड्रोजन हाइड्रोजन बॉन्ड, जैसे हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं ना, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने के लिए आपके पास फोन चाहिए, F O N more electronegative, fluorine oxygen nitrogen में से, तो वही कहता है कि more strong, strong hydrogen bond के द्वारा जुड़ा रहता है, या आप कह सक-, कह सकते हैं डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, मतलब एक प्लस वाला तो एक क्या माइनस वाला होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि इस प्रकार के फॉर्मेशन से, इस प्रकार के इंटरेक्शन से जो बनता है फाइबर्स, उसी को, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फाइबर्स के नाम से जानते हैं। इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, फाइबर्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए These can be transformed into fibre. ये क्या होता है, फाइबर्स जो होते हैं उसको फाइबर में हम लोग आसान से कन्वर्ट कर सकते हैं और इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, रोप्स को बनाने में, रोप्स रस्सियों को बनाने में, किसको बनाने में, रस्सियों को बनाने में, ड्रेस को बनाने में, मटेरियल्स को बनाने में। ड्रेस मटेरियल्स जो होते हैं, मतलब जैसे हम लोग ड्रेस ये सब खरीदते हैं ना, जैकेट ही खरीदे, जैकेट में प्लास्टिक का कुछ कुछ लटका रहता है। बच्चों के लिए जो खरीदते कपड़े उसमें भी क्या होता है कि ये चीज़ें लगा रहता है, तो वो ड्रेस मटेरियल के लिए भी आपका होता है। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, नायलॉन सिक्स सिक्स हो गया, और क्या हो गया, नायलॉन सिक्स हो गया, टेरिलीन हो गया, ये सब एग्जाम्पल्स हो जाते हैं आपके फाइबर्स के एग्जाम्पल होते हैं जो कि स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा बना हुआ रहता है। ठीक है, next one thermoplastic. Next one क्या हो जाता है, थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक किसे कहेंगे, तो थर्मोप्लास्टिक क्या आता है कि the polymers which melt on heating, वैसे पॉलीमर्स जिसको हीट करेंगे तो ये क्या होगा कि मेल्ट हो जाएगा। हीट करने के बाद ये क्या आता है, मेल्ट हो जाता है। लेकिन उसको अगर और, और उसको क्या करेंगे, एंड बिकम्स हार्ड, सॉलिड बन जाता है ऑन कूलिंग। देखो अगर हीट कर रहे हैं तो वो पिघल जाएगा, हीट कर रहे हैं तो वो क्या होगा, मेल्ट कर जाता है। और इसको फिर से अगर कोल्ड कर दे रहे हैं, अगर कोल्ड कर रहे हैं, कूल कर दे रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, कूल करने के बाद ये क्या हो जाएगा, फिर से सॉलिड में बन जाएगा। तो उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग क्या कहते हैं, थर्मोप्लास्टिक के नाम से जानते हैं। मतलब आपका जैसे प्लास्टिक ही है, प्लास्टिक अगर जला देते तो वो क्या होता है कि वो मेल्ट हो जाता है, पिघलने लगता है, लेकिन फिर से उसको छोड़ देते ठंडा होने के लिए तो फिर वो अपना शेप ग्रहण कर लेता है। तो ये क्या होता है, थर्मोप्लास्टिक के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाएगा बच्चों, थर्मोप्लास्टिक के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, and the strength of strength of intermolecular force in thermoplastic is intermediate between elastomers और फाइबर्स। इलास्टोमर और फाइबर्स के बीच का इसका स्ट्रेंथ होता है, ये खूब ज़्यादा स्ट्रांग भी नहीं होगा और ये खूब कम स्ट्रांग भी नहीं होगा। ये क्या होता है, इंटरमीडिएट वाले स्ट्रांग आपका होता है। तो इस प्रकार के प्लास्टिक को हम लोग क्या कहते हैं, थर्मोप्लास्टिक के नाम से जाना जाता है। जैसे हम लोग का पॉलीथीन आ गया, क्या हो गया, पॉलीथीन आसानी से पिघला देते हैं और ये खूब ज़्यादा मजबूत भी नहीं होता है, मीडियम में होता है, आसानी से फटता भी नहीं और खूब ज़्यादा मजबूत भी नहीं होता है। ये चीज़ें आपका होता है। तो इन चीज़ों को हम लोग क्या कहते हैं, थर्मोप्लास्टिक के नाम से जानते हैं। जैसे पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी पाइप, वो भी क्या होता है, स्ट्रॉन्ग, फुल्ली स्ट्रॉन्ग, 100% नहीं और कमजोर भी नहीं। तो ये क्या होता है कि आपका क्या होता है, पीवीसी हो गया थर्मोप्लास्टिक। पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल जिसको हम लोग पेन कहते हैं या किसको किस नाम से जानते हैं, ऑर्लोन के नाम से जानते हैं। तो ये क्या हो गया आपका, क्या हो गया, थर्मोप्लास्टिक्स के नाम से जाना जाता है।
Next one, thermosetting plastic. Thermosetting plastic क्या होता है कि the polymers which do not melt, उसको अगर हीट करेंगे तो वो मेल्ट नहीं करेगा। वैसा पॉलीमर्स जिसको आप हीट कर रहे हैं तो वो मेल्ट नहीं हो रहा है, उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग क्या कहेंगे, थर्मोसेटिंग। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का मतलब हो रहा है जिसको आप हीट कीजिए बट हीट करने के बाद वो मेल्ट आपका नहीं हो रहा है, तो उस प्रकार के पॉलीमर्स को आप क्या कहते हैं, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के नाम से जानते हैं। कि the thermosetting polymers have cross linking, एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ रहता है, क्रॉस लिंक होता है by a strong covalent bond. अगर थर्मोप्लास्टिक या थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है तो उसके बीच में जो बॉन्डिंग होता है वो स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्डिंग होता है, जिसके कारण वो आसानी से क्या होता है कि मेल्ट नहीं करता है, आसानी से मेल्ट नहीं होता है। बॉन्ड्स बिटवीन लॉन्ग चेन, लंबा चेन के बीच में स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड होता है, एंड this is why या that's why thermoplastics या thermosetting plastic, thermosetting polymers do not melt. जैसे आप देख सकते हैं टीवी, पुराने जमाने का अगर टीवी ले लेते हैं, रेडियो ले लेते थे, तो उसको अगर मेल्ट कराते थे उसके कवर को, तो मेल्ट नहीं होता था। वो मेल्ट होता था क्या, मेल्ट नहीं होता था। क्यों? क्योंकि उसमें क्या आता है कि वो आपका किससे बना, स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड से बना हुआ रहता था, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक से बना रहता था, जिसके कारण उसको हीट कीजिए मेल्ट ही नहीं होगा। तो उस प्रकार के पॉलीमर्स को हम लोग थर्मोसेटिंग प्लास्टिक्स के नाम से जानते हैं। या हम जूता का मोटा मोटा सोल अगर ब्लैक ब्लैक में दिया रहता है तो वो भी आपका थर्मोसेटिंग प्लास्टिक से बना रहता है। जैसे एग्जाम्पल में क्या हो गया, बेकेलाइट हो गया, मेलामीन हो गया, या यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेसिन हो गया, ये सब क्या है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के अंतर्गत आता है। ठीक है, नेक्स्ट वन आपका देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्या, difference between thermoplastic and thermosetting plastic, या थर्मो, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स। ठीक है, इन दोनों में आपको क्या करना है कि डिफरेंस बताना है, तो डिफरेंस 100% याद करके रखना है बच्चों। तो क्या होता है कि थर्मोप्लास्टिक को आपने याद रखा है क्या कि वैसे पॉलीमर्स जो क्या होता है सॉफ्टन, क्या होता है कि these are softer and softer मतलब बहुत ही क्या होता है सॉफ्ट होता है, and melt on heating and becomes hard on cooling, मतलब वैसा, वैसा पॉलीमर्स जो क्या होता है एकदम क्या होता है सॉफ्ट होता है, बहुत ही हार्ड आपका नहीं होता है। ये क्या होता है सॉफ्ट होता है, लेकिन हीट करने के बाद मेल्ट हो जाता है और आप ठंडा कीजिए तो ये क्या होगा हार्ड हो जाएगा। लेकिन इसका अगर थर्मोसेटिंग में जाते तो ये क्या होता है बिकम्स हार्ड ऑन हीटिंग, अगर हीट भी कर रहे हैं तो मेल्ट नहीं हो रहा है, जैसा है उसी तरीके से रह जाएगा। अगर इसकी बात और करें तो ये क्या होता है रिवर्सिबल होता है। दूसरा पॉइंट में भी आप लिख सकते हैं थर्मोप्लास्टिक जो होता है is a reversible process, heat करो मेल्ट हो गया, ठंडा करो फिर आपका कैसा हो गया जैसा था वैसा बन गया। ठीक है, तो ये चीजें आपका हो जाता है। और ये क्या होता है थर्मोसेटिंग क्या होता है इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है। कैसा प्रोसेस होता है बच्चों, इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है। कौन, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक आपका कैसा हो गया इरिवर्सिबल प्रोसेस आपका हो गया। ठीक है, उसके अलावा They can be moulded and remoulded and reshaped. ऐसे ही ये क्या होता है कि मेल्ट कर जाता है ना थर्मोप्लास्टिक, तो इसको बार बार इसको पिघला सकते हैं और इसके शेप को बार बार हम लोग चेंज कर सकते हैं। इसके शेप को क्या कर सकते हैं बच्चों, बार बार इसके शेप को हम लोग चेंज कर सकते हैं, मोल्डेड पिघला सकते हैं, रीमोल्डेड और रीशेप्ड, बार बार इसके आकार प्रकार को चेंज कर सकते हैं। लेकिन थर्मोसेटिंग को ऐसा कुछ नहीं होता है, एक बार जो बन गया बस वही बन गया, समझ लेना वही, उसके बाद वो फिर से उसका शेप कुछ चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात है, थर्मोप्लास्टिक जो होता है वो एडिशन पॉलीमर होता है। क्या होता है, एडिशन पॉलीमर होता है। और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होता है वो कैसा होता है, कंडेंसेशन पॉलीमर होता है। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होता है वो कैसा होता है बच्चों, कंडेंसेशन पॉलीमर होता है। थर्मोप्लास्टिक का जो होता है वो स्ट्रक्चर जो होता है वो कैसा होता है, लीनियर स्ट्रक्चर का होता है। लेकिन थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का क्या होता है कि क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर होता है। तो कम से कम तीन से चार क्या करें, तीन से चार आप डिफरेंस को जरूर याद रखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। Next one, on the basis of monomers. Monomers के आधार पे आपको बताना है कि पॉलीमर्स जो होगा वो कितने प्रकार के होंगे। मोनोमर्स के आधार पे आपको बताना है कि पॉलीमर्स आपके कितने प्रकार के होंगे। तो मोनोमर्स के आधार पे अगर देखेंगे तो ये दो टाइप्स के होंगे। एक होमोपॉलीमर्स होता है, एक क्या होता है, होमोपॉलीमर्स होता है। होमोपॉलीमर्स का होता है मतलब क्या है कि वैसे पॉलीमर्स जिसमें which is made up of only one type of monomers. क्या होता है कि वैसा पॉलीमर जिसको हम लोग कैसे बना सकते हैं, सिंपल सा एक प्रकार के मोनोमर्स से बना सकते हैं, जिसमें मोनोमर्स रहेगा, एक ही टाइप का मोनोमर्स रहेगा, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, होमोपॉलीमर। जैसे इथिन है तो इथिन से क्या बनेगा, पॉलीथीन बनेगा। ऐसे नहीं कि पॉलीथीन जो बन रहा है तो पॉलीथीन बनाने के लिए दो तीन चीजें चाहिए, दो चीजें चाहिए, नहीं, एक टाइप का अगर मोनोमर्स है तो वो क्या बन जाएगा आपका पॉलीमर्स जो बन रहा है वो क्या आपका बन रहा है, एक टाइप के मोनोमर्स से जो आपका पॉलीमर बन रहा है उसको होमोपॉलीमर के नाम से जानते हैं। इथिन से क्या बन रहा है, पॉलीथीन आपका बन जा रहा है। जैसे इसी टाइप का एग्जांपल आप पॉलीविनाइल क्लोराइड ले सकते हैं, तो पॉलीविनाइल क्लोराइड भी आपका क्या होता है, इथिन क्या कर सकते हैं कि होमोपॉलीमर से बनता है, मतलब एक ही type of polyvinyl chloride, vinyl chloride को लेते जाओ, रिपीट करते जाओ करते जाओ, उससे आपका पॉलीमर्स बनते जा रहा है। टेफ्लॉन टेट्राफ्लूरो इथन को लेते जा रहे हैं, पॉलीस्ट्रीन एस्ट्रीन एस्ट्रीन को लेके लेके चल रहे हैं, सब ये क्या हो गया आपका होमोपॉलीमर्स होता है। देखो एक आसान तरीका बताते हैं कि अगर आपको आपको क्या करना है कि चेक करना है कि कौन सा होगा होमोपॉलीमर्स और कौन सा होगा कोपॉलीमर्स। किसी भी नाम के, किसी भी पॉलीमर्स के नाम के आगे अगर पॉली पॉली लगा हुआ है तो उसको समझ लेना है कि कौन सा पॉलीमर्स है, वो होमोपॉलीमर्स है, उसमें कोपॉलीमर्स नहीं है। वो कौन सा कौन सा पॉलीमर्स है, होमोपॉलीमर्स है, उसके नाम के आगे जैसे पॉलीस्ट्रीन तो क्या है, होमोपॉलीमर हो गया। अगर आपका पॉलीविनाइल क्लोराइड तो पॉली आ गया ना, मतलब होमोपॉलीमर है, इसका जो फॉर्मेशन हो रहा है only one type of monomer से बना हुआ है।
Next one copolymers. Copolymers का मतलब होता है कि वैसा polymers which is made up of two types, एक टाइप के मोनोमर्स से नहीं बनेगा, ये कितने टाइप्स के मोनोमर्स से बनेगा, दो टाइप्स के मोनोमर से बनता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कोपॉलीमर्स के नाम से जानते हैं। किस पॉलीमर्स के नाम से जानेंगे, कोपॉलीमर्स। सिंपल सा वन वाला नहीं, कितने टाइप्स का, दो, दो टाइप से रहेगा मोनोमर, तब इसका कोपॉलीमर। जैसे आपका टेरिलीन हो गया, क्या हो गया, टेरिलीन हो गया, बूना एस हो गया, बूना एन हो गया, नायलॉन सिक्स सिक्स हो गया, तो ये सारे क्या होते हैं, कोपॉलीमर्स है। इसमें कहीं भी देखो टेरिलीन में कहीं लिखा है पॉलीटेरिलीन नहीं लिखा है, तो टेरिलीन इस सब जो भी चीजें रहेगा जिसमें पॉली नहीं लगा है उसको समझ लेना कि आपका कोपॉलीमर हो गया, होमोपॉलीमर नहीं है। ये चीजें। अब देखो यहाँ, यहाँ पे अगर एक एग्जाम्पल ले लें तो कौन ले लिए, अगर मान लिया जाए हम लोग नायलॉन सिक्स सिक्स को बनाते हैं तो हेक्सामिथिलीन डायएमीन है। हेक्सामिथिलीन डायएमीन कैसे होता है, तो देखो एन एच है, एन एच है और यहाँ सी एच टू कितने बार, हॉल सिक्स बार, और इधर भी क्या एन एच है। अब इसको क्या करते हैं, ये यहाँ तक है एन एच तक, अब इसको क्या किए, इधर ये ले लिया, इधर हमने क्या ले लिया, तो इधर हमने ले लिया क्या आपका ले लेते हैं इथिलीन ग्लाइकोल या एडिपिक एसिड, एडिपिक एसिड। तो देखो सी एच टू का हॉल फोर और दोनों तरहों, दोनों तरफ से क्या सी डबल ओ है, तो ये क्या हो गया, यहाँ पे इधर से कंडेंसेशन करेगा, दोनों एक दूसरे से एच और वो एच निकालेगा दोनों मोनोमर से, तो एक से एच निकाल रहा है तो एक से क्या निकाल रहा है वो एच, जब एच और वो एच निकाल देगा दोनों से मिला के, तब आपका क्या होगा कि उसके बाद यहाँ पे क्या हो गया, माइनस निकल गया एच टू ओ, उसके बाद जो बचा यहाँ एन एच बचा है ना, एन एच, तो एन एच और इधर क्या सी ओ, तो एन एच के साथ एन एच के साथ सी ओ जुड़ गया, एन एच के साथ सी ओ जुड़ गया, तो ये आपका लिंकअप होके आपस में जुड़ जाता है, तब आपका क्या हो जाता है, कोपॉलीमर बन जाता है। तो यही आपका क्या हो गया, कंडेंसेशन पॉलीमर के रूप में हो गया कोपॉलीमर। तो आपको याद रखना है कि नायलॉन सिक्स सिक्स किससे बनता है, इसका मोनोमर्स क्या होता है, तो हेक्सामिथिलीन डायमीन और एडिपिक एसिड के कंडेंसेशन से बनता है, ठीक है। अगर टेरिलीन बोला जाए तो टेरिलीन किससे बनता है, टेरिथेलिक एसिड से बनता है प्लस इथिलीन ग्लाइकोल से। अगर बूना एस बोले तो वन थ्री ब्यूटाडाइन से बनता है, स्टायरीन से मिक्सअप करने से। बूना एन बोला जाए तो क्या कर सकते हैं, ब्यूटाडाइन से बनता है, one three one three butadiene और एक्राइलोनाइट्राइल से बनता है। तो इस प्रकार से जिसमें एक से अधिक टाइप मतलब दो टाइप्स के मोनोमर्स अगर रहता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, कंडेंस मतलब कोपॉलीमर्स के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट वन इसका क्लासिफिकेशन का लास्ट वन क्लासिफिकेशन, पांचवा टाइप का classification on the basis of mode of polymerization. Mode of polymerization के अनुसार तो ये क्या होता है, एडिशन पॉलीमर्स होता है। एक क्या होता है, एडिशन पॉलीमर्स होता है, एक होता है आपका कंडेंसेशन पॉलीमर। एडिशन पॉलीमर्स क्या होता है कि व्हेन ये large number of small molecules, जब large number of small molecules, छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स, बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को आपस में क्या करेंगे, जोड़ेंगे, यूनाइट टुगेदर मतलब एक दूसरे के साथ कंबाइन करेंगे, संगठित करेंगे, फॉर्मिंग, फॉर्मिंग लॉन्गर मॉलिक्यूल या लार्जर कर सकते हैं, फॉर्मिंग या लार्जर मॉलिक्यूल या लॉन्गर मॉलिक्यूल, फॉर्मिंग या लार्जर मॉलिक्यूल ऑफ पॉलीमर। जब छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद वो क्या होगा, बड़ा सा मॉलिक्यूल्स बनेगा। विदाउट एलिमिनेटिंग, एलिमिनेट करना मतलब कोई भी चीजों को बाहर में हम लोग तोड़ फोड़ के नहीं निकाल रहे हैं, जैसे एच टू ओ को अभी निकाल रहे हैं कंडेंसेशन करा के नायलॉन सिक्स सिक्स बनाने के लिए। तो इस प्रकार से कुछ किसी भी चीजों को आपको क्या करना है, छोटे छोटे यूनिट को तोड़ के नहीं निकालना। तो इस प्रोसेस को क्या, क्या कहते हैं, एडिशन पॉलीमराइजेशन के नाम से जानते हैं। कि सिंपल सा कि वैसे पॉलीमर जिसमें स्मॉल मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन करेगा और कंबाइन करने के बाद बड़े मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करेगा विदाउट एलिमिनेशन ऑफ छोटे छोटे मॉलिक्यूल, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं कि उसी को हम लोग क्या कहेंगे कि आप एडिशन पॉलीमर्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और उस प्रकार के पॉलीमर को एडिशन पॉलीमर कहेंगे। जैसे आपका एग्जांपल क्या हो गया, पॉलीथीन हो गया, पॉलीथीन, पॉलीथीन क्या हो गया आपका एडिशन पॉलीमर हो गया। आपका बूना एस क्या हो गया, एडिशन पॉलीमर हो गया। आपस में जुड़ रहा है लेकिन आपका क्या कर रहा है, कंडेंसेशन नहीं कर रहा है, कोई भी चीजों को निकाल नहीं रहा है। बूना एन क्या हो गया आपका एडिशन पॉलीमर हो गया। जैसे इथिन है, इथिन से आपने क्या कर दिया, पॉलीथीन का फॉर्मेशन आपने कर दिया। इथिन से आपने क्या कर दिया बच्चों, पॉलीथीन का फॉर्मेशन कर दिया एडिशन पॉलीमराइजेशन के कारण, ठीक है। Next one condensation polymer. Condensation polymer क्या कहता है कि जब when small monomers are unite together, जब स्मॉल मोनोमर्स जो होगा आपस में जुड़ेगा और जुड़ने के साथ साथ क्या करेगा, लॉन्गर मॉलिक्यूल्स, बड़ा मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करेगा। Longer molecules of polymers with eliminating, मतलब अब क्या कर रहा है कि जुड़ेंगे, लेकिन जुड़ेंगे लेकिन तब किसी को निकालेंगे जरूर, जोड़ने के साथ साथ किसी को तोड़ेंगे जरूर। तो जोड़ रहा है लेकिन जोड़ने के साथ साथ कोई छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को क्या कर रहा है, निकाल रहा है। जैसे छोटे छोटे मॉलिक्यूल जो निकलेगा वो कौन कौन हो सकता है, एच सी एल को निकाल सकता है, एच टू ओ को निकाल सकता है, या क्या निकाल सकता है आपका एन एच थ्री। तो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को निकालेगा तब जाके जुड़ेगा। तो उस प्रकार के मॉलिक्यूल्स को हम लोग क्या कहते हैं, उस प्रकार के मॉलिक्यूल्स को हम लोग क्या कहेंगे, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन के नाम से जानेंगे। और जो पॉलीमर बनेगा उसको हम लोग कहेंगे कंडेंसेशन पॉलीमर के नाम से जानेंगे। बातें याद रखना कि अगर सीधे सीधे जुड़ जा रहा है तो एडिशन पॉलीमर होगा, लेकिन वैसे पॉलीमर जिसमें सीधे सीधे जुड़ रहा है लेकिन उसके साथ साथ क्या कर रहा है, कुछ चीजों, छोटी छोटी चीजों को क्या कर रहा है कि बाहर निकाल देता है, तो उस प्रकार के मोनोमर्स को हम लोग क्या कहेंगे, कंडेंसेशन। उस प्रकार के पॉलीमर को हम लोग क्या कहेंगे, कंडेंसेशन पॉलीमर के नाम से जानेंगे। जैसे नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया, टेरिलीन हो गया, डेक्रोन हो गया, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेसिन हो गया, ये सब क्या हो गया, कंडेंसेशन पॉलीमर के नाम से जानते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग लिए क्या ले लिए, सी एच टू का हॉल सिक्स ले लिए, एन एच, इधर भी एन एच, ऐसे करके, तो इसका नाम क्या है, हेक्सामिथिलीन डायमीन। और इधर क्या ले लिए, adipic acid, adipic acid C H two का हॉल फोर और दोनों तरफ सी डबल ओ एच, ऐसे करके। तो देखो एक तरफ से क्या निकाल रहे हैं, एच निकाल रहे हैं, एक मोनोमर से एच निकाल रहे हैं, दूसरे से क्या निकाल रहे हैं, वो एच निकाल रहे हैं, तो क्या निकल जाएगा आपका एच टू ओ निकल जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे देखो ये क्या बच गया, इधर यहां से यहां तक जो बच गया और यहां से फिर इधर जो बच गया, दोनों को आपस में जोड़ दो और जोड़ देने के बाद जो चीजें प्राप्त हो जा रहा है वही आपका क्या हो गया, नायलॉन सिक्स सिक्स।
नाइलॉन सिक्स सिक्स क्यों है? तो सिक्स सिक्स होने के पीछे रीजन यहाँ पे क्या हो जा रहा है कि देखो इधर भी अगर आप लेफ्ट साइड भी देखोगे तो हेक्सा मिथिलीन डायमीन है, कार्बन कितना है इसके पास छह है, और एडिपिक एसिड के पास भी कार्बन कितना है तो छह, चार कार्बन है, एक पांच कार्बन और एक छह कार्बन, इसलिए इसको नाइलॉन सिक्स सिक्स के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें कार्बन की संख्या छह छह कार्बन है, ठीक है। अब types of polymerization reaction, polymerization reaction कितने कितने प्रकार के होते हैं? तो ये भी आपके दो प्रकार के होंगे। कितने प्रकार के पॉलीमराइजेशन रिएक्शन होंगे? तो दो प्रकार के, एक आपका एडिशन, वो एडिशन कहते हैं या चेन ग्रोथ कहते हैं या चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। तो एडिशन या चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन रिएक्शन जो है ना वो सेम आपका एडिशन जो पढ़ के आए ना बच्चों वही है कि वैसा chemical reaction in which the large number of small molecules unite together and form या larger molecule without eliminating simple molecule. तो सिंपल से क्या कहते हैं, एडिशन या चेन ग्रोथ उसी को कहेंगे जिसमें छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ रहा है लेकिन किसी को बाहर नहीं निकाल रहा है, तो वो क्या हो गया आपका एडिशन पॉलीमराइजेशन के नाम से जाना जाता है। अब एडिशन पॉलीमराइजेशन में कौन कौन भाग लेता है? तो डबल बॉन्ड वाला या ट्रिपल बॉन्ड, मैक्सिमम आपका डबल बॉन्ड वाले भाग लेके आपका क्या करता है, एडिशन पॉलीमराइजेशन का फॉर्मेशन कर लेता है। यहाँ पे क्या होता है कि आपका एडिशन पॉलीमराइजेशन हो रहा है तो यहाँ पे जितने भी चीजें पढ़ेंगे सब डबल बॉन्ड वाले पढ़ेंगे, ट्रिपल बॉन्ड वाला यहाँ पे हम लोग को नहीं पढ़ना है। तो देखो इथिन ले लिया, इथिन से आपका क्या बन गया, पॉलीथीन बन गया। इथिन से क्या बन गया, polythene, P O L Y T H E N E, polythene आपका बन गया एडिशन पॉलीमर के कारण। इसी यूनिट को बार बार हम लोग रिपीट करेंगे, अगर और भी बढ़ाना है तो ऐसे करके आपने लिख रहा है C H two C H two, एक यूनिट जोड़े, अगर और जोड़ना है तो फिर से कर देंगे C H two C H two, तो एक एक यूनिट को बार बार जोड़ते जा रहे हैं, तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं, चेन ग्रोथ पॉलीमर के नाम से जानते हैं। किस ग्रोथ के नाम से जानते हैं? चेन ग्रोथ पॉलीमर के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका मैकेनिज्म का कोई जरूरत नहीं, कहीं पर भी कुछ नहीं पूछा जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कि चेन ग्रोथ पॉलीमर्स जो है एडिशन पॉलीमर है उसका एग्जांपल है। जैसे पॉलीथीन हो गया, पॉलीथीन को अभी हमने बहुत बार पढ़ लिया है कि it is a polymer of ethene. ये क्या गया, पॉलीथीन जो होता है वो किसका, इसका किसका मोनोमर्स है, इथिन मोनोमर्स का पॉलीमर हो जाता है। क्या, पॉलीथीन। पॉलीथीन का मोनोमर क्या है, इथिन। तो पॉलीथीन जो होता है वो किससे बनता है, इथिन से। And it is prepared by heating या नंबर ऑफ इथिन मॉलिक्यूल, जिसमें क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, बहुत सारे इथिन मॉलिक्यूल को क्या कर रहे हैं हम लोग बच्चों, हीट करेंगे। और हीट करने के बाद क्या कहते हैं, इन the presence of किसका, परऑक्साइड के प्रेजेंस में टू फॉर्म क्या कहलाता है, तब जो बन जाता है आपका क्या बन जाता है, पॉलीथीन बन जाता है। क्या बन जाता है बच्चों, तब जाके आपका पॉलीथीन बन जाता है। तो पॉलीथीन जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक लो डेंसिटी पॉलीथीन होता है, क्या होता है बच्चों, लो डेंसिटी पॉलीथीन होता है। लो डेंसिटी पॉलीथीन क्या होगा बच्चों कि low density polythene is prepared by the addition polymerization. 100% addition polymerization है ऑफ इथिन, इथिन का एडिशन पॉलीमराइजेशन करते हैं तो लो डेंसिटी पॉलीथीन बनता है। लेकिन in the presence of traces of dioxygen, oxygen के प्रेजेंस में कराते हैं और परऑक्साइड, मैक्सिमम परऑक्साइड उपयोग करते हैं। In the presence of peroxide, benzoyl peroxide होता है, कैटलिस्ट एट साढ़े तीन सौ से पाँच सौ सत्तर केल्विन। अगर टेम्परेचर की बात किया जाए तो साढ़े तीन सौ से पाँच सौ सत्तर केल्विन, अगर प्रेशर की बात किया जाए तो हज़ार से दो हज़ार एटीएम प्रेशर के बीच में इसको किया जाता है, तब लो डेंसिटी। सिर्फ नाम का लो डेंसिटी है ये, इसका टेम्परेचर प्रेशर सब हाई रखते हैं तब ये लो डेंसिटी पॉलीथीन बन जाता है। तो हमने ले लिया इथिन मॉलिक्यूल को ले लिया, और इथिन मॉलिक्यूल को लेने के बाद कितना बेंजोइल पेरोक्साइड के प्रेजेंस में डबल बॉन्ड टूट के कहाँ आ जाएगा, सिंगल में, और साढ़े तीन सौ से पाँच सौ सत्तर केल्विन में हजार से दो हजार एटीएम, तब आपका लो डेंसिटी पॉलीथीन बन जाएगा। लो डेंसिटी पॉलीथीन का क्या मेन फीचर्स होता है, तो फीचर्स इसका क्या होता है, ये ब्रांच चेन पॉलीमर है। कैसा पॉलीमर है, ब्रांच चेन पॉलीमर होता है। ये केमिकली इनर्ट होता है। क्या होता है, केमिकली इनर्ट, और क्या होता है, टफ। इनर्ट और क्या होता है, टफ होता है। मतलब इनर्ट का मतलब इसके ऊपर कोई भी केमिकल गिरा दो, एसिड गिरा दो, किसी भी प्रकार का कोई चीजों से फर्क इसको नहीं पड़ेगा, ऐसा होता है ये लो डेंसिटी पॉलीथीन। टफ का मतलब होता है मजबूत होता है, हार्ड होता है, आसानी से आप दबाएँगे तो दबेगा नहीं, तो वो प्रकार के पॉलीमर होता है। ये क्या होता है, फ्लेक्सिबल। ये क्या होता है, फ्लेक्सिबल होता है, आसान से आप मोड़ उड़ सकते हैं, ये फ्लेक्सिबल होता है। और पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इसमें इलेक्ट्रिसिटी का किसी भी प्रकार से प्रवाह नहीं होता है। तो इसका उपयोग हम लोग कहां पे करते हैं, it is use to make covers of wire. तो इसका उपयोग लो डेंसिटी पॉलीथीन का उपयोग हम लोग कहां पे करते हैं, तो ये क्या हो जाता है कि <coughs> सॉरी, तो लो डेंसिटी पॉलीथीन का उपयोग हम, हम लोग करते हैं वायर्स के कवर बनाने में, खिलौना को बनाने में, या पाइप जो होता है फ्लेक्सिबल पाइप होता है उसको बनाने में हम लोग इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। उसके अलावा हो गया सम इंपॉर्टेंट एडिशन पॉलीमर्स। तो एडिशन पॉलीमर्स में ये हो गया लो डेंसिटी पॉलीमर हो गया। उसके बाद आगे चलते हैं, आगे की ओर प्रस्थान करेंगे। आगे क्या हो जाएगा कि high density polythene. High density polythene आपका क्या हो जाता है कि it is prepared by addition polymerization of ethene. इसको क्या करेंगे कि एडिशन पॉलीमराइजेशन करते हैं किसका, इथिन। लेकिन इन द प्रेजेंस ऑफ, याद रखना इन द प्रेजेंस ऑफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से एक वन लाइनर क्या करता है, ऑब्जेक्टिव पूछेगा तो वो चीजें भी याद रखना। क्या होता है, T I C L four A L C two H five का होल थ्री, मतलब जिगलर नट्टा कैटलिस्ट के प्रेजेंस में करते हैं। किसके प्रेजेंस में ये होता है, जिगलर नट्टा कैटलिस्ट के प्रेजेंस में ये चीजें होता है। ऐसी अगर आप कर रहे हैं तो ये चीजें आपका पॉसिबल नहीं है। एट टेम्परेचर साढ़े मतलब तीन सौ तैंतीस केल्विन से तीन सौ तैंतालीस केल्विन अंडर छह से सात एटीएम प्रेशर में, तो आपका पॉलीथीन था, तब ये सारे कंडीशन दिया, तब आपका क्या हो जाता है, हाई डेंसिटी पॉलीथीन बन जाता है। ये जो पॉलीथीन बनता है वो लीनियर पॉलीमर्स बन जाता है। कैसा बन जाता है बच्चों, लीनियर पॉलीमर्स बनता है। उसके अलावा ये भी केमिकली इनर्ट होता है और ये टफर और हार्डर होता है, और भी ज्यादा उससे ज्यादा मजबूत होता है, ठीक है। It is use to make, जैसे बकेट्स, बकेट्स का मतलब कह सकते हैं, बकेट्स जैसे आपका क्या हो जाता है, डस्टबिन, ये सब कह सकते हैं, बाल्टी जो लेते हैं वो ले सकते हैं, बोतल जो होता है वो ले सकते हैं, पाइप्स जो होता है वो सब चीजों को बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
दूसरा एडिशन पॉलीमर्स आपका हो जाता है टेट्राफ्लूरोइथेन, तो वो भी क्या है, टेफ्लॉन, पॉलीटेट्राफ्लूरोइथेन। क्या है बच्चों, पॉलीटेट्राफ्लूरोइथेन। तो ये जो पॉलीमर्स है ये क्या है, टेट्राफ्लूरोइथेन का है, जो कि होमोपॉलीमर है, जो कि किस नाम से जाना जाता है, कंडेंसेशन या एडिशन, एडिशन पॉलीमर के नाम से जाना जाता है। And is prepared by heating, heating a number of tetrafluoroethane molecule in the presence of peroxide. Peroxide के प्रेजेंस में अगर आप इसको कीजिएगा तो आपका बन जाता है। तो सी एफ टू है, सी एफ टू ये इसी को कहते हैं टेट्राफ्लूरोइथेन। तो ये क्या बन गया, C F two single bond C F two, तो ये क्या हो गया, दोनों तरफ से बॉन्ड खाली, ये क्या बन गया आपका टेफ्लॉन बन गया। टेफ्लॉन आपका क्या होता है, पॉलीटेट्राफ्लूरोइथेन को ही टेफ्लॉन कहते हैं, यहाँ हमेशा याद रखें। तो यहाँ पे देखें कि टेफ्लॉन जो होता है वो केमिकली इनर्ट होता है, हीट रेसिस्टेंट होता है और it is used in coating और नॉन स्टिक। मतलब क्या कहते हैं कि सिंपल सा इसका उपयोग कहाँ पे करते हैं कि जैसे कुकर उकर का जो होता है ना, वो जो पकड़ने वाला लगा हुआ रहता है, तो वो सारी चीज़ों को बनाने में इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखते हैं। और गैस सील इस सब का, गैस किट, गैस किट इस सब या ऑयल सील्स के रूप में जो पैकेजिंग किया जाता है ऑयल इस सबको एक जगह से दूसरे जगह में निकलने से रोकने के लिए, तो वो सारी चीज़ों के लिए इसका उपयोग किया जाता है। Next one polyacrylonitrile, P A N जिसको कहा जाता है, किस नाम से जाना जाता है, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल। पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल क्या होता है कि जब C H two double bond C H और उसके नीचे सी एन लग, लग जाता है तो उसी को एक्राइलोनाइट्राइल कहते हैं। क्या कहते हैं, एक्राइलोनाइट्राइल। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल। तो पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल को हम लोग ऑर्लोन कहते हैं या पेन के नाम से जानते हैं। तो सिंपल सा it is the polymer of acrylonitrile, किसका, इसका पॉलीमर है। ये मोनोमर से आपका है C H two double bond C H, उसके नीचे सी एन, यही आपका एक्राइलोनाइट्राइल है। And and is prepared by heating या नंबर ऑफ एक्राइलोनाइट्राइल। कब ये बनेगा, जब एक्राइलोनाइट्राइल्स को हीटिंग करते हैं तब जाके आपका क्या आता है, in the presence of peroxide के प्रेजेंस में तब आपका पॉली एक्राइलोनाइट्राइल बन जाता है। ये C H two C H C N, C N नीचे डबल बॉन्ड शिफ्ट टूट के कहाँ गया, सिंगल बॉन्ड में आ गया। It is used as या substitute for wool, wool making. इसका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, जैसे मतलब कह सकते हैं ना, धागों को बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, कमर्शियल फाइबर को बनाने में ऑर्लोन या एक्रिलियन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट वन कंडेंसेशन। कंडेंसेशन क्या होता है, जिसको स्टेप ग्रोथ कहते हैं। कंडेंसेशन का मतलब आप लोग पहले से जान चुके हैं, क्या होता है कि सिंपल फंडा की वैसे केमी-, वैसे केमिकल रिएक्शन जिसमें large number of small molecules आपस में जुड़ेगा विथ the elimination of छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स को बाहर बाहर निकालते हुए, वही आपका कंडेंसेशन पॉलीमर हो गया, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं कंडेंसेशन पॉलीमर का कौन कौन सा होगा कि सम इंपॉर्टेंट कंडेंसेशन पॉलीमर, तो क्या हो जाता है टेरिलीन या डेक्रोन। हमेशा याद रखें कि किसका, इसका टेरिलीन या डेक्रोन जो है कंडेंसेशन पॉलीमर है, तो इसका मोनोमर्स क्या क्या होता है, तो ये चीजें याद रखना। क्या कहते हैं, it is prepared by the condensation polymerization of terephthalic acid. Terephthalic acid क्या होता है, बेंजीन में क्या होता है कि पारा पोजीशन पे ऊपर और नीचे ऐसे कह सकते हैं सी डबल ओ एच का जुड़ा होना क्या कहलाता है, टेरीथेलिक एसिड के नाम से जाना जाता है। और इथिलीन ग्लाइकोल, टेरीथेलिक एसिड और इसका, इसका मोनोमर से याद रखना टेरीथेलिक एसिड और इथिलीन ग्लाइकोल। इथिलीन ग्लाइकोल क्या आता है कि आपका C H two, C H two दोनों में क्या लगना, O H O H C H two O H C H two O H ऐसे लगा होना क्या कहलाता है आपका terephthalic acid. In the presence of zinc acetate और क्या आता है एंटीमोनी ट्राइऑक्साइड। तो देखो हमने टेरीथेलिक बेंजीन रिंग लिए, इधर भी सी डबल ओ एच, इधर भी सी डबल ओ एच, अब C H two C H two लिए, इधर भी ओ एच, इधर भी ओ एच। अब दोनों से क्या करना है हमको, दोनों से एक से एच और एक से ओ एच निकाल देना है, जैसे ऐसे करके निकाल दिए तो आपका क्या हो गया। तो देखिए कंडेंसेशन पॉलीमर के कारण क्या होता है कि यहाँ से वाटर निकल गया और ये दोनों इधर पार्ट वाला इधर वाला पार्ट दोनों जुड़ जाएगा। In the presence of zinc acetate जो था Z N C H three C double O का हॉल्टो और एंटीमनी पेरोक्साइड, तब आपका क्या बन गया, यही जो कंपाउंड बन गया, ये क्या हो गया आपका, क्या बन गया, टेरिलीन या डेक्रोन आपका बन गया। तो इस प्रकार की चीजों को हल्का सा ध्यान देने का प्रयास
टेरिलीन या डेक्रॉन आपका बन गया।
तो ये चीजों को ध्यान देना है, आराम से ध्यान देना और चीजों को बनाना है। Terylene is also called Dacron, Terylene को ही हम लोग क्या कहते हैं, डेक्रोन के नाम से जानते हैं। अब देखो टेरिलीन या डेक्रोन कभी-कभी पूछता है कि ये पॉलिस्टर है या पॉलीमाइड है, तो आप आराम से क्या कर सकते हैं, ये पॉलिस्टर है क्योंकि यहाँ पे देखो सी वो वो ग्रुप है, कैसा आ गया, सी वो वो ग्रुप आ गया, तब ये क्या बन गया, पॉलिस्टर है, कैसा है, ईस्टर ग्रुप आ गया है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, पॉलिस्टर के नाम से जानते हैं, ठीक है। It is a polyester in which ester group is repeated several time. ये क्या आता है, ये पॉलिस्टर है क्योंकि इसमें ईस्टर ग्रुप जो है बार बार रिपीटेड हुआ है। Terylene is also use to make dress material. Terylene का उपयोग कहाँ पे करते हैं कि ड्रेस के मटेरियल बनाने में हम लोग कहते हैं, जैसे टेरी कॉटन बनाते हैं टेरिलीन प्लस कॉटन को मिला के, टेरी सिल्क अगर बना रहे हैं तो टेरिलीन प्लस सिल्क को मिला के। तो इस प्रकार से टेरिलीन का उपयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में करते हैं। नायलॉन सिक्स सिक्स को हम लोग दो तीन बार पढ़ चुके हैं कैसे बनता है, तो नायलॉन सिक्स सिक्स किससे बनता है, कंडेंसेशन पॉलीमर है किसका, एडिपिक एसिड और हेक्सामिथिलीन डाइएमीन का। तो वो दोनों को आपस में कंडेंसेशन कराते हैं हाई टेम्परेचर पे और प्रेशर पे, तब आपका देखो ये adipic acid C H two का whole four C double O H एक साइड एक साइड दोनों side C double O H, और ये क्या आता है हेक्सामिथिलीन सी एच टू का हॉल सिक्स दोनों side N H two N H two, तो दोनों को पाँच सौ तैंतालीस केल्विन आप हाई प्रेशर पे करा देंगे तो यहाँ पे एन एच टू, यहाँ पे देखो वाटर निकल जा रहा है और जो बन रहा है वही आपका क्या हो गया कि आपका नायलॉन सिक्स सिक्स हो गया। ये मोनोमर्स यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये क्या है कि किस प्रकार का मोनोमर्स है, पॉलिस्टर है या पॉलीमाइड, तो C O N H two group आ गया इसके लिंकअप होने के बाद, तो इसको क्या कहते हैं, पॉलीमाइड कहेंगे। क्या कहेंगे, पॉलीमाइड। इसको क्या कहते हैं, नायलॉन सिक्स सिक्स, क्योंकि दोनों तरफ से आपका छह छह कार्बन है, इसका भी छह कार्बन, चार और एक इधर और एक इधर छह और इसमें भी छह, तो इसलिए इसको कहते हैं छह सिक्स सिक्स के नाम से जाना जाता है। इसका उपयोग कहाँ पे करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, मतलब कपड़ों को बनाने में, ब्रश को बनाने में, सीट्स को बनाने में, ये सारी चीजों में हम लोग करते हैं।
नेक्स्ट वन आ जाता है कैप्रोलेक्टम, मतलब nylon six. Nylon six six के बाद आ गया सिर्फ नाइलॉन सिक्स आ जाता है। तो नाइलॉन सिक्स क्या होता है, तो ध्यान देना बच्चों, तो नाइलॉन सिक्स क्या होता है कि it is prepared by the polymerization of condensation polymerization of caprolactam. Caprolactam क्या होता है, कैप्रोलेक्टम ध्यानपूर्वक देखना। ऐसे ये जो आपका पॉलीमर है, ये वाला जो है C H two, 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 N H और सी ओ, तो इसको ये वाला जो होता है इसी को कहते हैं कैप्रोलेक्टम। जब कैप्रोलेक्टम से हम लोग क्या कहते हैं कंडेंसेशन कराते हैं, तो कंडेंसेशन कैसे होगा, तो यहाँ पे देखो इसका दोनों का ब्रेकअप हो जाएगा यहाँ पे, और ब्रेकअप होने के बाद सीओ, देखो सीओ इधर आ गया और कार्बन कितना था, एक दो तीन चार पांच, पांच दे दिए, इधर क्या था एनएच, तो यही आपका क्या हो गया कंडेंसेशन पॉलीमर हो गया। तो आपका नायलॉन सिक्स अगर पूछा जाए कि किसका मोनोमर्स है या किसका पॉलीमर है नायलॉन सिक्स, तो मोनोमर उसका कैप्रोलेक्टम है, कैप्रोलेक्टम का पॉलीमर हो जाता है आपका क्या नायलॉन सिक्स के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे पूछे ये किस प्रकार का पॉलीमर है, तो आपका पॉलीमाइड्स है, क्योंकि सीओ एन एच ग्रुप है तो इसका मतलब पॉलीमाइड्स है। इसका उपयोग कहां पे करते हैं, तो आपका फैब्रिक्स बनाने में, रस्सियों को बनाने में इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका क्या है कि melamine formaldehyde resin. Melamine formaldehyde resin क्या होता है उसको देखते हैं। It is prepared by the condensation polymerization of melamine और फॉर्मल्डिहाइड। मेलामिन क्या होता है, ये देखो तीन गो एन रहेगा और उसी में तीन कार्बन और रहेगा और तीनों कार्बन से N H two, N H two जुड़ा रहता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं मेलामिन। उसको क्या करेंगे, formaldehyde H C H O से करेंगे। जब जैसे रिएक्शन करेंगे एच सी एच ओ इसके साथ जुड़ जाएगा तो ये बन जाएगा। इसी को आगे प्रोसेस में फिर से पॉलीमराइज कराते तो आपका ये बन गया, इसी का नाम है मेलामिन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो मेलामिन फॉर्मल्डिहाइड रेसिन से बन जाता है, ठीक है। तो इसका मैन्युफैक्चर जो होता है ये इससे क्या बनता है, तो आपका कप्स और प्लेट जो होता है ना, कहाँ पे घरों में जो हम लोग उपयोग करते हैं प्लास्टिक वाले टाइप में, जिसको पटक पटक के दिखाया जाता है लेकिन फूटता नहीं, वही आपका क्या होता है मेलामिन से बनता है। नेक्स्ट वन बेकेलाइट। बेकेलाइट क्या होता है, बेकेलाइट को ध्यानपूर्वक देखेंगे तो बेकेलाइट क्या होता है, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड का पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है बेकेलाइट, किसका, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड का आपका क्या होता है कि पॉलीमर है। And one of the most important polymer which are prepared by the condensation polymerization between phenol और फॉर्मल्डिहाइड। फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को आपस में जब ले आते हैं तब आपका क्या बनता है, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड आपका बनता है, जिसको हम लोग बेकेलाइट के नाम से जानते हैं। इन एसिडिक और बेसिक मीडियम, कोई भी मीडियम, जैसे फिनॉल ले लिए और फॉर्मल्डिहाइड, तो ये क्या हो गया, सी एच ओ है, सी एच ओ है तो सी एच टू, यहाँ पे एच ऑलरेडी है, यहाँ पे एच जहां पे जुड़ेगा वहां एच ऑलरेडी है, तो ये क्या होता है C H two O H आपका हो गया। ऐसे ऑर्थो और पारा में हो गया। फिर इसको जब बनाएंगे, इसको फिर से पॉलीमराइज कराएंगे, तब ये पूरा पॉली मॉलिक्यूल बन जाएगा। इसी को हम लोग बेकेलाइट के नाम से जानते हैं। बेकेलाइट का उपयोग क्या होता है कि बेकेलाइट जो होता है वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है। थर्मोप्लास्टिक नहीं, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जैसे कुकर का हो गया हैंडल, उसके अलावा जूता का हो गया मोटा मोटा सॉल जो होता है नीचे ब्लैक ब्लैक का, या टीवी उवी जो बनता है वो वाला, तो ये बेकेलाइट से आपका बनता है, ठीक है। इससे और भी क्या बना सकते हैं, स्विच को बना सकते हैं, हैंडल्स को बना सकते हैं, ये सारी चीजें हो जाता है। नेक्स्ट वन आपका आ गया नेचुरल रबर। नेचुरल रबर किसे कहते हैं कि natural rubber natural rubber is the polymer of isoprene. Isoprene याद रखना, आइसोप्रीन क्या होता है, C H two double bond C, उसके ऊपर सी एच थ्री, फिर सी एच, उसके double bond C H two, मतलब ए वन और फोर टू ऐसे करके कर सकते हैं। वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर, तो वन थ्री पे डबल बॉन्ड आ जाता है। तो ये क्या हो गया कि आपका नेचुरल रबर में डबल बॉन्ड से आपका क्या बन रहा है कि जो भी चीजें बनेगा वो आपका क्या हो जाएगा कि उसका पॉलीमर बन जाएगा। तो ये इसी मॉलिक्यूल को हम लोग क्या कहते हैं, आप आइसोप्रीन कहते हैं। तो ये डबल बॉन्ड यहाँ ट्रांसफर हो जाता है, ये क्या बन गया, यही आपका क्या होता है नेचुरल रबर। तो अगर आपसे पूछा जाए कि नेचुरल रबर किसका पॉलीमर है, तो आइसोप्रीन का। आइसोप्रीन से जो पॉलीमर बन रहा है तो उसको क्या कहते हैं, पॉली आइसोप्रीन के नाम से भी आप जानते हैं। पॉली आइसोप्रीन मतलब नेचुरल रबर आपका बन गया, ठीक है। ये कहाँ पे पाया जाता है, तो natural rubber occurs in colloidal state, मतलब आपका जो लिक्विड स्टेट में आप चाहें तो उस वे में आपका प्राप्त कर सकते हैं। उसमें दानेदार टुकड़े के रूप में, दानेदार दानेदार नहीं कर सकते, एकदम महीन महीन उसमें और भी मटेरियल मिले हुए रहते हैं। तो ये कहाँ से प्राप्त होता है, लेटेक्स ट्री नाम से प्राप्त होता है। लेटेक्स का ट्री जो होता है जो आपका कहाँ पे पाया जाता है, उधर अर्जेंटीना साइड में पाया जाता है। तो वो, वो सारी चीज़ों से आपका बनाया जाता है। Rubber plant of latex, latex कितना कंटेंट करता है, उसमें कितना पाया जाता है, 30 से 35% नेचुरल रबर रहता है। Which can be coagulated, coagulated का मतलब क्या होता है, कोगुलेशन करना, उसको क्या करना, उसमें एसिटिक एसिड को मिला देते हैं और फॉर्मिक एसिड को मिला देते हैं ताकि उसमें स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी आ जाए और उसमें क्या हो जाए कि वो जो लिक्विड स्टेट में है तो उसको हम लोग सॉलिड फॉर्म में ले आए और वो चीज़ों को प्राप्त कर लेते हैं। जब, जब इसको करेंगे, एडिट करेंगे, तब ये क्या होगा, प्रॉपर्टीज ऑफ नेचुरल रबर क्या होता है, ये स्टिकी होता है, चिपचिपा होता है, ये इलास्टिक होता है लेकिन लेस इलास्टिक होता है, कमजोर होता है। जब नेचुरल रबर ले रहे हैं प्योर वाला तब, और उसके अलावा ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है, स्वेल कर जाता है, मतलब वाटर को अपने में खींच लेता है और खु-, खुद क्या हो जाएगा, फूल जाएगा। और उसके अलावा ब्राइटल होता है, इसको तोड़ोगे तो ये टूट जाएगा, below ten degree centigrade, ten degree centigrade के बिलो नीचे ले जाएंगे तो ये क्या हो जाता है, एकदम हार्ड हो जाता है। इसको अगर पत्थर उत्थर से मार दो तो टूट जाएगा शीशा के जैसा, तो ऐसे होता है। तो ये उसके अलावा अगर 60 डिग्री से ऊपर ले जाओ तो ये क्या हो जाता है, बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। तो ये आपका नेचुरल पॉलीमर होता है, नेचुरल रबर होता है। तो नेचुरल रबर को क्या किया जाता है, थोड़ा सा वुल्कानाइज किया जाता है, vulcanisation of rubber, V U L C A N I Z A भी लिख सकते हैं या एस ए, दोनों में से कोई वर्ड यहाँ उपयोग कर सकते हैं। तो वुल्कानाइजेशन ऑफ रबर, तो ये क्या होता है कि वैसा process of improving the properties of natural rubber, natural rubber के क्वालिटी में उसके प्रॉपर्टीज को इंप्रूव करने के लिए क्या करते हैं, को उसको हीट करते हैं, उसमें पाँच परसेंट या अप्रोक्स लिख सकते हैं, दो से पाँच परसेंट के बीच में उसमें क्या मिला देते हैं, सल्फर मिला देते हैं। क्या मिला देते हैं बच्चों, सल्फर को मिला देते हैं। अप टू साढ़े तीन सौ या तीन सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर से चार सौ पंद्रह केल्विन टेम्परेचर के बीच में कितना दे देते हैं बच्चों, तीन सौ तिहत्तर से कितना, तीन सौ तिहत्तर से चार सौ पंद्रह केल्विन टेम्परेचर देते हैं। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, vulcanisation of rubber. Vulcanisation of rubber का मतलब क्या होता है कि वैसा नेचुरल रबर जिसमें आपको क्या करना है कि उसमें आपको मिलाना है क्या, कि उसमें सल्फर को मिला देना है दो से पाँच परसेंट के बीच में, और उसका टेम्परेचर तीन सौ तिहत्तर से कितना चार सौ पंद्रह केल्विन टेम्परेचर में रखना है। तब आपका जो रबर बनता है उसको क्या कहते हैं, वुल्कानाइट रबर के नाम से जानते हैं। वुल्कानाइट रबर जो होता है वो क्रॉस लिंकिंग होता है और which is produces by sulphur atom, जो कि किसके द्वारा बनता है, सल्फर एटम के द्वारा। देखो ये क्या हो गया, नेचुरल रबर था यही वाला, इसमें सल्फर आ गया जिंक ऑक्साइड के साथ, तो ये आपका बन गया क्या, वुल्कानाइट रबर। ये क्या बन गया, वुल्कानाइट रबर का फॉर्मेशन आपका हो गया। जैसे हम लोग उसमें सल्फर मिला के वुल्कानाइट किए तो ये क्या था, ये अभी जो चिपचिपा रबर था वो क्या हो गया, नॉन स्टिकी, चिपचिपा अब नहीं रह गया। वो जो आपका कमजोर था वो क्या हो गया, स्ट्रांग हो गया। जो आपका इलास्टिक नहीं था वो क्या हो गया, इलास्टिक हो गया। जो आपका वाटर एब्जॉर्ब कर रहा तो वो अब क्या हो रहा है, वाटर एब्जॉर्ब नहीं हो रहा, इसलिए इसको वाटर क्या करते हैं, वुल्कानाइजेशन ऑफ रबर के नाम से जानते हैं। वुल्कानाइजेशन ऑफ रबर आपका क्लियर होता है। तो फिर वुल्कानाइट रबर का उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, जैसे ट्यूब्स को बनाने में, जैसे बहुत ही ज्यादा लचीला वाला ट्यूब होता है, जितना हवा डालते हैं मैक्सिमम से फूलते जाता है फूलते जाता है, तो वो चीजें आ जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे चीजें देखें कि डोरमेट्स इस सबको बनाते हैं। अब vulcanised rubber can be further be hardened treatment with carbon black, और भी अगर और भी इसको हार्ड करना है तो वो क्या करता है कि और कार्बन इस सबको मिक्सअप करके और भी हार्ड किया जाता है। और ये हार्ड करने के लिए क्यों किया जाता है, ताकि इससे टायर इस सबको बनाया जा सके। नेक्स्ट वन हो गया आपका सिंथेटिक रबर। सिंथेटिक रबर क्या होता है कि synthetic rubber is any vulcanisable rubber like polymer. ये क्या आता है, सिंथेटिक रबर जो होता है उसको वुल्कानाइट रबर के रूप में भी जाना जाता है। किस रबर के नाम से जाना जाता है, वुल्कानाइट रबर के रूप में भी जाना जाता है। Which is capable of getting stretch, जो कि क्या होता है, कैपेबल होता है स्ट्रेचिंग होने के रूप में, और टू ट्वाइस इट्स लेंथ, जितना इसका लेंथ है उससे भी ज्यादा ये कैपेबल हो जाएगा। इसका और भी लेंथ को हम लोग क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। However returns to its original से, मतलब ऐसा इसको बना दिया जाता है ना कि अगर खींच के मान लिया जाए पाँच फीट का आदमी है तो उसको एकदम खींच के दस फीट कर दो, लेकिन फिर वो कहाँ आ जाएगा, पाँच फीट में आ जाएगा। तो वो आपका क्या हो गया कि वुल्कानाइजेबल रबर, तो उसको हम लोग सिंथेटिक रबर के नाम से जानते हैं। सिंथेटिक मतलब खुद से बनाया हुआ रबर, लैब में बनाया हुआ रबर, ठीक है।
स्ट्रेचिंग इसमें ज़्यादा होता है। There are of following types जो होते हैं ये निम्नलिखित प्रकार के सिंथेटिक रबर होते हैं, जैसे नियोप्रीन। नियोप्रीन किसका होता है? क्लोरोप्रीन। नियोप्रीन को क्या कहते हैं? पॉलीक्लोरोप्रीन। ये इसका जो मोनोमर्स होता है वो क्या होता है? क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन, क्लोरोप्रीन देखो सी में क्या लगा होना, सी एल डबल बॉन्ड ऐसे है, यहाँ डबल बॉन्ड है सी एल, इसी को ये क्लोरोप्रीन है, इसको पॉलीमराइज कराएंगे तो यहाँ डबल बॉन्ड हो जाएगा बीच में, और इधर भी खाली, इधर भी ये हो गया नियोप्रीन आपका बन गया या पॉलीक्लोरोप्रीन बन गया, ये आपका सिंथेटिक रबर हो जाता है। ये क्या हो गया, मैन्युफैक्चरिंग किस रूप में करते हैं, कन्वेयर बेल्ट के रूप में करते हैं। जैसे आपका क्रैक्सर में जो गिट्टी उट्टी को ले जाता है वो होता है बेल्ट के रूप में, और, और क्या होता है गैस्किट के रूप में और हॉजेज के रूप में इसका करते हैं। नेक्स्ट वन बूना एन आ गया। बूना एन अभी तो हमने देखा था क्या होता है, it is prepared by copolymerization, copolymerization of butadiene and acrylonitrile. क्या होता है, कोपॉलीमराइजेशन है किसका, ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल। तो देखो यहाँ पे कोपॉलीमराइजेशन है ब्यूटाडाइन, ब्यूटाडाइन और acrylonitrile, C H two double bond C H और उसमें सी एन लगाओ ना तो ये एक्राइलोनाइट्राइल है। जब यहाँ पे क्या होगा, दोनों सिर्फ आपस में जुड़ जाएगा तो यही क्या हो जाएगा आपका बन जाएगा। देखो दोनों आपस में जुड़ गया, यहाँ डबल बॉन्ड था, यहाँ पे आके ट्रांसफर ये वाला तोड़ दिया, तो ऐसे देखो ये आपका जोड़ दिया, ठीक है, तो यही हो गया आपका क्या, बूना एन हो गया, ठीक है। बूना का मतलब भी है, बी यू का मतलब ब्यूटाडाइन और एन का मतलब एक्राइलोनाइट्राइल, ठीक है, याद रखें। नेक्स्ट वन, इसका उपयोग करते कहाँ पे, ऑयल सील्स टैंक के लाइनिंग करने में, ये सब चीजों में। अब आ गया बुना एन, बुना एस। बुना एस क्या होता है, बुना एस मतलब ब्यूटाडाइन और क्या होता है सोडियम के प्रेजेंस में, एस का मतलब क्या होता है styrene. It is prepared by copolymerization of one three butadiene and styrene. Butadiene और स्टायरीन को मिलाने इन the presence of किसका, सोडियम के प्रेजेंस में अगर करते तो ये चीजें आपका बन जाता है, ठीक है। तो ये चीजें हो गया। तो देखो यहाँ पे देखो ये क्या हो गया, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड ऐसे करके है, तो ब्यूटाडाइन आपका है, ब्यूटाडाइन को आप क्या करें स्टायरीन के साथ in the presence of sodium करा दिए, देखो आपका बुना एस बन गया, ठीक है। अब ये चीजों का उपयोग कहाँ करते हैं कि फुटवियर को बनाने में, आपका फ्लोर्स का टाइल बनाने में, जिसे हम लोग टाइल्स अभी जो उपयोग कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं, तो आप आराम से कह सकते हैं किस रूप में कि वैसे टाइल्स का उपयोग किया जा रहा है जो आप आसानी से फोड़ वोड़ नहीं सकते हैं, ठीक है, तो वो चीजें हो गया। नेक्स्ट वन, अब आगे आ गया बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर कैसे कहते हैं कि the polymers which are decomposed by micro organism and do not create water pollution. कि सिंपल से क्या कर सकते हैं, वैसे पॉलीमर जो क्या होते हैं कि जो आपका क्या होता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा खत्म किया जाता है, खा पी के खत्म कर देगा, वो स-, सा, वो सारे पॉलीमर क्या होंगे, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर के नाम से जाना जाता है। उस प्रकार के पॉलीमर को हम लोग क्या कहते हैं, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर को के नाम से जानते हैं। जब वा-, जब जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खा पी के सड़ा गला के खत्म कर देगा तो वहां पे वो बचेगा नहीं, मतलब पॉल्यूशन वो क्रिएट नहीं करेगा। तो biodegradable polymers are the polymers that can be broken into स्मॉल सेगमेंट, जो कि क्या करता है, छोटे छोटे सेगमेंट में टूट जाता है by enzyme catalysed reaction and using enzyme produces या माइक्रो ऑर्गेनिज्म। सिंपल सा उसको छोटा छोटा टुकड़ा में तोड़ देगा और तोड़ने के बाद उसको खा खा के खत्म करके सड़ा गला के खत्म कर देता है। तो ये क्या हो जाता है, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर के नाम से जाना जाता है। इसका एग्जाम्पल क्या होता है, जो अब भी पॉलीमर पाया जाता है ना, तो बहुत सारे ऐसे पॉलीमर का निर्माण किया जा रहा है, तो उससे क्या हो जाता है कि आप यूज तो कर रहे हैं तो वो सड़ गल के आसानी से खत्म हो जाता है। जैसे प्लास्टिक उपयोग कर रहे हैं तो वो क्या रहा है, सड़ गल के खत्म नहीं हो रहा है, तो बायोडिग्रेडेबल नहीं है, वो नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हो जाता है। बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हो गया जैसे P H B B, P H B B का नाम होता है पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट, ऐसे होता है, ठीक है। तो ये हो गया। या नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स जो है वो ऐसे पॉलीमर है जो सड़ गल के खत्म हो जाएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको क्या हो जाएगा, सड़ा गला के उसको खत्म कर देगा, ठीक है। उसके बाद आपका बच गया non biodegradable polymer. Non biodegradable polymer क्या होता है कि वैसे polymers which can not be compose या decompose, which can not be decomposed by micro organism, जिसको क्या कर सकते हैं, सड़ा गला नहीं, खा पी के खत्म नहीं किया जा सकता है, किसके द्वारा, कीड़े मकोड़ों के द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, तो उसी को क्या कहेंगे, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स के नाम से जानते हैं। जैसे बेकेलाइट हो गया, मेलामिन हो गया, फॉर्मल्डिहाइड रेसिन आपका हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका क्या हो जाएगा, थोड़ा सा एक, एक, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको हल्का सा दिखा देते हैं, तो उसको हल्का सा याद रख लेंगे। कहाँ पे आ जा, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। हम्म। देखो हल्का सा एक ये इंपॉर्टेंट यहाँ से रहता है, एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, इसलिए इन चीजों को देख लें। अगर आपसे पूछा जाएगा कि नेम ऑफ पॉलीमर, फिर उसका मोनोमर क्या होगा, स्ट्रक्चर क्या होगा, उपयोग तो जानता है। तो जैसे पॉलीप्रोपिन है तो पॉली को उड़ा दो तो क्या हो गया, प्रोपिन उसका मोनोमर हो गया, स्ट्रक्चर तो जानता है, तीन कार्बन वाला है, तो ये इसका उपयोग रस्सियों को बनाने में और किसको बनाने में, टॉयज को, पाइप्स इस सबको बनाने में। पॉलीस्टीरिन तो पॉली को उड़ा दो, स्टीरिन जो हो गया वही आपका क्या हो गया, मोनोमर्स हो गया। ये क्या benzene ring C six H five मतलब बेंजीन रिंग लटका है, इसका कहाँ पे उपयोग करते हैं, रेडियो वीडियो को, टॉय ये सब या टेलीविजन ये सब बनाने में। पॉलीविनाइल क्लोराइड ये तो जानते हैं। उसके अलावा यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेसिन, हल्का ये याद रखें, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड किससे किससे बनता है, तो यूरिया से बनता है और फॉर्मल्डिहाइड। तो देखो यूरिया और फॉर्मल्डिहाइड जब मिल जाएगा तो ये चीजें आपका बन जाता है। यूरिया का फॉर्मूला याद है या भुला गया? यूरिया का फॉर्मूला पता है या भूल गया? तो यूरिया क्या होता है याद करो, एन ऐसे होगा सी ओ, इधर भी एन एच टू होता है, इधर भी क्या होता है एन एच टू होता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, यूरिया कहते हैं, ठीक है। यूरिया हो गया और फॉर्मल्डिहाइड ये वाला होता है सी एच ओ, तो दोनों को जब कॉम्बिनेशन कराते हैं तो यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेसिन आपका बन जाता है, ठीक है। ग्लिप्टल, ग्लिप्टल किससे बनता है, तो इथिलीन ग्लाइकोल होता है। इथिलीन ग्लाइकोल, ऐसे इथिलीन ग्लाइकोल क्या होता है, सी एच टू, यहाँ पे इधर भी वो एच और इधर भी सी एच टू और इधर भी क्या हो गया वो एच, ये इथिलीन ग्लाइकोल था। और इसको किसके साथ कराना है, थैलिक एसिड। थैलिक एसिड का मतलब क्या होता है पता है, बेंजीन रिंग हो जाना, बेंजीन रिंग हो जाना, ये बेंजीन रिंग, और ऑर्थो पोजीशन पर सी डबल ओ एच यहाँ पे और यहाँ पे सी डबल ओ एच ऑर्थो पे पोजीशन पे सी डबल ओ एच, ये आपका क्या हो जाता है, तो थैलिक एसिड हो जाता है, तब ये आपका बन जाता है ग्लिप्टल बन जाता है। तो कभी-कभी पूछ देता है कि ग्लिप्टल्स का मोनोमर्स क्या होता है, तो इथिलीन ग्लाइकोल और थैलिक एसिड आपका होता है। बेकेलाइट का तो आप जानते हैं। तो इस प्रकार से ये सेशन खत्म हो गया। जिसको ये चीजें ज्यादा से समझ में नहीं आए तो वो डिटेल में जाके देखे। यहाँ पे सिर्फ एक ही मकसद था One Shot वीडियो में, क्या, क्या मकसद था कि जो बच्चे का रिविजन नहीं हुआ है उसको बार बार रिविजन करवाना, इसलिए इसको यहाँ पे एकदम शॉर्ट में बताया गया। अगर फुल डिटेल में देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाए, आपको एक एक जगह पे मिलेगा तीन वीडियो के साथ, तो तीन वीडियो वाला देख सकते हैं, उसमें और डिटेल से बताया गया। एकदम हंड्रेड परसेंट डिटेल जाना है तो छह से सात वीडियो बताया गया, वहां पे भी जा सकते हैं। तो आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो वहां तक आप क्या कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आज मेरा कितना, कितना One Shot वीडियो खत्म हो चुका है, तो तीन One Shot वीडियो खत्म हो चुका है। पहला केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ का खत्म हो गया, दूसरा आपका खत्म हो गया बायोमोलिकुल्स का खत्म हो चुका है, और उसके अलावा तीसरा आज खत्म हो गया पॉलीमर्स का आपका खत्म हो गया। पॉलीमर्स का रात में टेस्ट होगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक और तीन नंबर का जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसको बताया जाएगा। तो इसलिए मिलते हैं रात में, तो तब तक के लिए बाय, गुड नाइट सभी को, बाय बाय। फिर से मिलते हैं रात में, मिलते हैं रात के आठ बजे। टेस्ट देना कभी ना भूले।